हमारे BJN TV channel से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए।
नमस्ते दोस्तों, मैं अग्नि मिरजकर BJN channel से बात कर रही हूँ। आज हमारे साथ ओशो संन्यासी हैं जो कि लखनऊ से हैं। तो आइए हम उनके बारे में जानते हैं, उनका नाम जानते हैं और कब से ओशो से जुड़े हैं ये भी जानते हैं। स्वामी जी, आपका नाम क्या है?
जी, मेरा नाम सत्य सुबोध है और मैंने ओशो से सन 2001 में संन्यास लिया था।
आप आश्रम गए हैं, पुणे आश्रम?
हाँ, मैं चार पांच बार गया हूँ। मेनली वही मानसून फेस्टिवल में अक्सर जाता हूँ, हर दो साल पे।
सो ओशो की जो भी एक जो ओशो ने अपनी अपना संदेशा देना चाहा है इस दुनिया के लिए, उसके बारे में बताएं थोड़ा।
अब देखिए, उनके बारे में क्या बताऊं, मैं तो बहुत छोटा हूँ। सारे जितने आजकल जितने भी क्रिएटिव पीपल्स हैं वो बात कर रहे हैं। और मुझे अमृता प्रीतम जी की एक बात याद आती है, उन्होंने कहा था कि ओशो के होने से ये मनुष्यता धन्य होती है। तो यही बहुत कुछ है कहने के लिए है कि उन्होंने हर बुद्ध पुरुष पे बोला उन्होंने, और ध्यान की ऐसी ऐसी विधियाँ दी जो किसी और ने नहीं दी। वरना आज का युवा जो है धर्म के नाम से भागता था कि ये एक बोरिंग चीज़ थी, मतलब सिक्सटी सेवेंटी के बाद थी, लेकिन जो करने की चीज़ अभी है उसको ऐसा धार्मिक लोगों ने कर दिया। लेकिन आज के मनुष्य के हिसाब से, क्योंकि उसकी प्रॉब्लम अलग है, तो आज के मनुष्य के हिसाब से ध्यान विधियाँ दी और रैपिड ध्यान विधियाँ। ऐसा नहीं कि आप सालों गुफा में बैठ के तपस्या करोगे तब आनंद मिलेगा। ओशो ने कहा एक घंटे उनका डायनेमिक मेडिटेशन कर लो, देखो आपका बरसों का जो जमा जमाया जो कचरा है, जो डिप्रेशन है, वो गायब होगा। लेकिन टोटलिटी से करने की बात है। जी।
अच्छा, तो जैसे कि आपको सुनने में तो आया होगा कि प्रोटेस्ट चल रहा है, इसके बारे में आप कुछ बताएं।
हाँ, ये तो मैं बहुत दिनों से आ, मेरा दिल व्यथित था। इनकी जो है, मैं पूना आश्रम जाता था, लेकिन जिस तरह का परायापन वहाँ मिलता था मुझे, और बहुत ज़्यादा कॉस्टली था। कोई
क्या क्या परायापन, क्षमा करें।
अरे वहाँ लाइन लग वो, वो जो है खाने के लिए जैसे होता है एक प्लेट मिल जाती है, आप कहीं जाते हैं कि हाँ वहाँ सब्जी के लिए अलग पैसे देने पड़ते हैं, चावल के लिए अलग, रोटी पता लगा बीस रुपए की है, केला जो है जो चालीस रुपए का है। इस टाइप से जब क्या पूरी प्लेट भरने में हज़ार रुपए खर्च हो जाते थे। <laughs> जैसे हम किसी होटल के बफे में हैं। और फिर एंट्री गेट पे हमने दे दिया, तो हमारा कार्ड बन गया है, एंट्री गेट पे वो मेटल डिटेक्टर लगा है और दोनों गेट पे। उसके बाद बुद्धा हॉल में जा रहे हैं, वहाँ एक जो है महोदय बैठे हुए हैं, वो सबकी तलाशी ले रहे हैं कि कहीं कोई रिवाल्वर तो नहीं है, कोई वो नहीं है, जबकि सब एकदम ट्रांसपेरेंट कपड़ों में रहते हैं, क्रोब में।
तो ये सबसे लगता था। लेकिन यूज़ टू थे कि अगर कोई विरोध करेगा तो और इतने पैसे लगा के जाते थे तो कौन इनके मुँह लगे। और सबसे बड़ी बात माला अंदर करना तो वो भी एक कंप्रोमाइज़ ही रहता था। लेकिन अब ये लगता था कि चलो हम तो ध्यान करने आए हैं, हैं इनसे कौन उलझे। लेकिन अब देख रहे हैं कि और सभी लोग इसी वजह से चुप थे कि चलो इन्हें अवॉइड करो, क्या कर सकते हैं, हमें तो ओशो से मतलब है, ध्यान विधियों ध्यान करने आए हैं। आश्रम ही धीरे धीरे वो लोग बेच रहे हैं तो पानी सबसे ऊपर जा चुका है, अब कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, विरोध जताना पड़ेगा।
ना पड़ेगा।
ओशो ने कहा है कि हम इसीलिए गुलाम रहे कि हर चीज़ ऊपर वाले की मर्ज़ी समझ के छोड़ देते हैं। हैं, हमें छोटे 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 बाहरी आक्रमणकारियों ने गुलाम इसी वजह से बनाया है। ओशो ने कहा कि तुम अपनी वजह से गुलाम हो, क्योंकि विरोध नहीं करते हैं हम, गलत चीज़ का विरोध करना चाहिए, हाँ वो ज़रूरी है।
तो क्या आप 19 तारीख को लखनऊ से
हाँ हाँ मेरी उन्नीस को बुकिंग है, मैं उन्नीस से बाईस तक रहूँगा वहाँ। आनंद से खूब नाचेंगे। हमारे गुरु ने बताया कोई हिंसा नहीं, कोई ऐसा नहीं काम करो जिससे जो है पूना वो रजनीशपुरम में भी जब गिरफ्तार हुए तो सब लोगों ने जेल को फूलों से भर दिया था। तो हम भी उनको कहेंगे कि भाई मामू ठीक हो जा, गेट वेल सून, <laughs> फूल देंगे। हाँ और क्या कर सकते हैं।
सो और, और कुछ एक्स्ट्रा आप कहना चाहते हैं?
हाँ कि हम उनसे सभी सन्यासियों से तो कहेंगे ही कि हाँ सभी लोग पहुँचे, ज़रूर पहुँचे, वरना आपको नींद नहीं आएगी। मुझे मैंने मुझे इसलिए देखिए ओशो आश्रम रहे न रहे अस्तित्व की मर्जी है, लेकिन जब आश्रम बिक रहा था तुम कहाँ थे? हाँ तो मुझे ज़िंदगी भर के लिए <laughs> मुझे ये बात कचोटेगी कि मैंने क्या किया, ये है।
Thank you so much Swami ji, क्योंकि ये आपने जो भी बात कही है कि आपका मन कचोटेगा जब आप आश्रम के लिए खड़े नहीं हो सकते हो, तो ये बहुत ही दुखदाई बात होगी। सो, आज मैं यहाँ आपको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ, आपने अपना समय हमें दिया। सो, मैं अग्नि मिरजकर BJN television channel से धन्यवाद करती हूँ। Thank you so much.
हमारे BJN TV channel से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए।